डिफेंस कोचिंग पटना यूटूब चनल में आपका स्वागत है और मैं हूँ अभिनो सिंग जहीं सात्यों आज मैं आपके लिए वीडियो लाया हूँ मेडिकल से रिलेटेड और खासकर फ्लेट फूट के लिए वीडियो लाया हूँ बहुत दिन से बहुत सारे बंदों का एक दिमांड था कि सराव मेरे लिए वीडियो लाओ क्योंकि मेरी मेडिकल होने वाली है तो मेरे लिए फ्लेट फूट की वीडियो लाया हूँ और मैं आपको बताऊंगा कि medical कैसे होती है, क्या देखा जाता है और medical कैसे ठीक किया जा सकता है flat food को और कितने दिनों में ठीक किया जा सकता है मैं पूरी वीडियो आपके सामने लाया हूँ आप इसको अन तक जरूर देखे साथी हो तो सबसे पहले medical होता कैसे है आपके तलवे यदि समतल होंगे तो आप medical unfit हो यदि आपके तलवे में gap बनता हो ये मेरे तलवे को देखो आप ये बिलकुल gap है यानि के साथियो मैं बिलकुल medical fit हो और यदि आपके तलवे में gap होगा तो आप भी fit रहोगे और यदि समतल है तो आप unfit हो बिल्कुल मेडिकल से डरने की जरुवत नहीं है साफियो यह आपके लिए होता है आपके सुरक्षा के लिए होता है और मैं आपको बता दूँ कि इसकी टेस्ट कैसे होती है डिफेंस फोर्चेस के अंदर में तो सबसे पहले मैं आपको बताओं कि इसकी test कैसे होती है तो सबसे पहले ही आपको पानी पे चलवा के फिर सूखे पे चलवाएंगे और जब सूखे पे चलवाएंगे तो वहाँ पर आपके पैर के जो image बनेगे वो बिलकुल फ्लैट बनेगे तो आप medical में unfit हो यदि इमेज में थुरा सा गैप रहेगा बीच में तो आप मेडिकल फिट हो और बहुत सारे बंदों का सवाल था कि सर मैं फ्लैट फुट हूँ और इसको ठीक कैसे करूँ तो इसके लिए कुछ एक्सेसाइज है हमारे बस साथियो तो सबसे पहला ये ठीक कैसे होगा तो आप उसमें जब भी कोई जूते पहनते हो या चपल पहनते हो तो ध्यान रहे वो बीच में उठा हुआ हो उसका सोल उठा हो या फिर बहुत सारे शोप में ऐसे जूते मिलते हैं जो बिलकुल बीच में उठे वे होते हैं तो आप पैर रखोगे तो बीच में आपका यहाँ पर गैप बना देगा और आप मेडिकल में फीत हो सकते हो यह कोई 20 दिन या एक महीने में नहीं होगा इसके लिए आपको 3 महीने पहले से त्यारी करना होगा साथियो और दूसरा क्या है जब भी आप रणिंग करते हो या कोई एक्सेसाइज करते हो तो आपको टोपे करना है जब भी आप टोपे करोगे तो आपके पैर में गैप बनने की संभावना बढ़ जाती है साथियो यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना जहिन साथियो इनकलाब जिन्दा बात